Hello everyone, welcome back to Illume Biology. Blood वाले सेशंस को आगे बढ़ाते हैं हम लोग और हम लोग डिस्कस कर रहे हैं about different types of WBCs. Neutrophils पे मैंने वीडियो बना दिया, eosinophils पे भी हम वीडियो बना चुके हैं और अब हम लोग आज जो वीडियो हम लोग हैं वो Basophils पे बना रहे हैं। ठीक है, तो Basophils की हम यहाँ पर बात करेंगे। अब जो भी WBCs है पांच अलग अलग टाइप के, हर सब पे अपना एक एक वीडियो है और हर वीडियो में सबसे पहला स्लाइड यही है ताकि मैं आपको डिफ्रेंशिएट करके बता सकूँ। हर वीडियो में मैं ये स्लाइड डिस्कस करूँगा, बार बार देखोगे तो चीज़ें अपने आप याद हो जाएगी। वाइट ब्लड सेल्स, अगर साइटोप्लाज्म में इस तरह के ग्रेन्यूल्स हैं तो आप कहोगे ग्रेन्युलोसाइट्स। साइटोप्लाज्म क्लियर है, कोई ग्रेन्यूल्स नहीं है तो आप कहोगे अग्रेन्युलोसाइट्स। ग्रेन्युलोसाइट्स के जो ग्रेन्यूल्स हैं उनकी बात करें, अगर अगर ये ग्रेन्यूल्स फाइन है, छोटे हैं साइज़ में, तो ये न्यूट्रोफिल होगा। अगर ग्रेन्यूल्स का साइज़ बड़ा है, आप देखो ये ग्रेन्यूल्स बड़े हैं, ये ग्रेन्यूल्स बड़े हैं, तो बड़े ग्रेन्यूल्स हैं तो या तो बेसोफिल या इओसिनोफिल। ग्रेन्यूल्स का साइज बड़ा है प्लस ग्रेन्यूल्स इओसिन नाम की एक डाई के साथ रेड या ऑरेंज कलर देते हैं तो इओसिनोफिल। और यही ग्रेन्यूल अगर एक बेसिक डाई के साथ में वॉयलेट कलर देते हैं तो बेसोफिल। तो इस तरह से आप इन तीनों ग्रेन्युलोसाइट्स में डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। न्यूट्रोफिल का एक सबसे अलग ही कैरेक्टरिस्टिक फीचर है number of lobes in nucleus. इनके न्यूक्लियस में आपको दो से पाँच लोब्स देखने को मिलेंगे, तो इनका न्यूक्लियस देख के आप न्यूट्रोफिल्स को अलग से ही आइडेंटिफाई कर सकते हो। फिर बच्चे ऐसे ग्रेन्यूल, ऐसे डब्ल्यू बी सी जिनमें ग्रेन्यूल्स नहीं होते वो कहलाते हैं अग्रेन्युलोसाइट्स। अग्रेन्युलोसाइट्स दो तरह के, मोनोसाइट्स और लिम्फोसाइट्स। अगर एक बढ़िया किडनी शेप्ड न्यूक्लियस दिख रहा है तो मोनोसाइट, और अगर न्यूक्लियस इतना बड़ा है कि साइटोप्लाज्म केवल और केवल पेरिफेरी पे हल्का सा दिख रहा है तो लिम्फोसाइट। तो के न्यूक्लियस और ग्रेन्यूल्स के बेस पे आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो अलग अलग टाइप के डब्ल्यू बी सीज में। और जो हमारा आज का टॉपिक है वो है Basophils, यानी कि वो डब्ल्यू बी सीज जो जिनके साइटोप्लाज्मिक ग्रेन्यूल्स एक बेसिक डाई से स्टेन हो सकते हैं उसको हम कहते हैं Basophils. और उस बेसिक डाई का नाम हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, मिथाइलिन ब्लू। ये एक बहुत अच्छा थ्री डायमेंशनल पिक्चर है बेसोफिल का। देखो आप कितने कोर्स बड़े साइज में आपको यहाँ पर साइटोप्लाज्मिक ग्रेन्यूल्स दिख रहे हैं। अब इन ग्रेन्यूल्स का फंक्शन क्या रहता है, तो अभी जैसा हमने न्यूट्रोफिल्स में भी डिस्कस किया, eosinophils में भी डिस्कस किया कि न्यूट्रोफिल्स में जो केमिकल सब्सटेंसेस हैं वही रेस्पॉन्सिबल है इनके डिफेंस रिएक्शन के लिए। तो और ग्रेन्यूल्स कौन से कलर के दिख रहे हैं आपको, वॉयलेट कलर के दिख रहे हैं, because ये मिथाइलिन ब्लू नाम की एक बेसिक डाई से स्टेन होते हैं। फिर बात करो आप न्यूक्लियस की, तो आप देखो यहाँ पर आपको न्यूक्लियस में दो लोब्स अलग अलग दिखाई दे रहे हैं। तो that's how you differentiate basophils from other types of WBCs.
ये पिक्चर भी हम पहले देख चुके हैं। कोर्स ग्रेन्यूल्स है, मिथाइलिन ब्लू से स्टेन हुए और न्यूक्लियस कैसा है, बाई लोब्ड न्यूक्लियस। तो ये इसका पर्टिकुलर जो मॉर्फोलॉजी है उसकी हमने यहाँ पर बात की। सबसे इंपॉर्टेंट है बेसोफिल के फंक्शंस, नाउ वेरी इंपॉर्टेंट है ना, Basophils के फंक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको। और तीन चीज़ें सबसे इंपॉर्टेंट Basophils के फंक्शन में, सबसे पहला मीडिएटर्स ऑफ इन्फ्लेमेशन, जो हमारी बॉडी में इन्फ्लेमेशन प्रोड्यूस होता है वो इन्फ्लेमेशन Basophils की वजह से प्रोड्यूस होता है। उसके अलावा एलर्जिक रिएक्शंस, जो बॉडी में किसी एलर्जन को लेकर एक हाइपरसेंसिटिव रिएक्शन देता है हमारा इम्यून सिस्टम, वो भी Basophils की वजह से। और चोट लगने के बाद जो वुंड की हीलिंग होती है, जो घाव भरने का काम है, वो भी Basophils उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इनफैक्ट इन्फ्लेमेशन ही एक तरीका है जिससे वुंड हीलिंग होता है। I mean wound healing is a part of inflammation only, तो ये Basophils के अंडर आता है। Now what is inflammation and allergy, तो मैं आपको बताऊं तो ये इन्फ्लेमेशन भी और allergy भी, ये दोनों ही आपकी बॉडी का एक डिफेंस मैकेनिज्म का पार्ट है, ठीक है। अब एग्जैक्टली इन्फ्लेमेशन क्या है, कब होता है, तो मैंने इन्फ्लेमेशन पे और इवन allergy पे भी सीरीज़ ऑफ लेक्चर्स बना रखे हैं, ऑलरेडी अपलोडेड है, तो आप वहाँ जाकर इनको देख सकते हो। इम्यूनिटी नाम की प्लेलिस्ट है, वहाँ पर आप इनको सर्च कर सकते हो। कोई वीडियो अगर आपको नहीं मिलता है प्लेलिस्ट में तो आप यूट्यूब के सर्च ऑप्शन में जाकर इन्फ्लेमेशन लिखो और आगे लिखो illume Biology, आपको illume Biology के इन्फ्लेमेशन वाले वीडियोस सबसे टॉप पर दिखाई देंगे। तो ये हमारी बॉडी की ही डिफेंस मैकेनिज्म्स हैं, इन्फ्लेमेशन और allergy, ठीक है। और बहुत से स्टूडेंट्स सोचते हैं कि सर इन्फेक्शन और इन्फ्लेमेशन एक ही होता है, तो ऐसा नहीं होता, ये दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। क्या डिफरेंस है वो हम उन वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं, तो आप वहाँ पर इनको देख सकते हो। चलो आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करते हैं उन ग्रेन्यूल्स की। तो जैसा हमने कहा कि Basophils के साइटोप्लाज्मिक ग्रेन्यूल्स होते हैं और इन ग्रेन्यूल्स में प्रेजेंट है कुछ केमिकल सब्सटेंसेस जो अपने पर्टिकुलर फंक्शंस कैरी आउट कर रहे हैं। तो कौन-कौन से सब्सटेंसेस ग्रेन्यूल्स में प्रेजेंट है, तो सबसे पहला सब्सटेंस है हेपेरिन। अब हेपेरिन आप सबको अच्छे से पता है, एक नेचुरल एंटीकोएगुलेंट है। एंटीकोएगुलेंट मतलब जो ब्लड क्लॉट होने से रोकता है, ब्लड को क्लॉट नहीं होने देता। कब? जब ब्लड वेसल्स के अंदर फ्लो कर रहा हूँ, है ना। आप खुद सोचें कि जो ब्लड वेसल्स के अंदर ब्लड वेसल्स में फ्लो कर रहा है, अगर वो क्लॉट हो जाएगा तो ट्रांसपोर्ट ऑफ ब्लड रुक जाएगा। तो इंट्रावेस्कुलर ब्लड क्लॉटिंग नहीं हो, इंट्रा मतलब अंदर, वेस्कुलर मतलब वेसल्स, वेसल्स में ब्लड क्लॉट नहीं हो, ये मेक श्योर करता है हेपेरिन। अब कमेंट सेक्शन में आओ और मुझे बताओ कि हेपेरिन किस तरह से ब्लड क्लॉटिंग को रोकता है, ऐसा क्या करता है हेपेरिन की ब्लड क्लॉट नहीं होने देता वो, ये इसका आंसर आप मैं आपसे जानना चाहता हूँ। उसके अलावा हिस्टामिन, दूसरा ब्रेडिकाइनिन और सेरोटोनिन, ये च-, तीन केमिकल्स की और बात करते हैं। ये ना ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है for allergy and inflammation. Histamine, bradykinin और सीरोटोनिन, ये तीनों मिलकर एक्यूट हाइपरसेंसिटिविटी रिएक्शन यानी कि allergy, हाइपरसेंसिटिविटी रिएक्शन मतलब कि allergy की बात करें, allergy is a form of hypersensitivity. तो जो हाइपरसेंसिटिविटी रिएक्शंस होती है हमारी बॉडी में, एलर्जिक रिएक्शंस होती है, वो हिस्टामिन, ब्रेडिकाइनिन और सीरोटोनिन की वजह से होती है। और ऐसा क्यों? Basophils, Basophils किस तरह से एलर्जिक रिएक्शंस प्रोड्यूस करते हैं वो अभी हम थोड़ी देर में और देखेंगे। फिलहाल मैं आपको एक हिंट दे दूं कि Basophils की जो मेम्ब्रेन रहती है ना, उन मेम्ब्रेन पे रिसेप्टर्स प्रेजेंट होते हैं आईजीई के। आईजीई एक एंटीबॉडी है, इम्यूनोग्लोबुलिन ई, यही allergy के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो इस आईजीई के जो रिसेप्टर्स प्रेजेंट है वो बेसोफिल के मेम्ब्रेन पे प्रेजेंट है और उसकी वजह से allergy प्रोड्यूस होती है। अभी हम थोड़ी देर में पूरा मैकेनिज्म ऑफ एक्शन इसका देखेंगे। फिर हम बात करते हैं पांचवा सब्सटेंस प्रोटीएज और छठा माइलोपरोक्सीडेजेस। ये दोनों डिस्ट्रक्शन ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के लिए रिस्पॉन्सिबल है। भाई इन्फ्लेमेशन हुआ, इन्फ्लेमेशन होने का एक रीज़न इन्फेक्शन होता है। जब आपकी बॉडी में कोई भी माइक्रोब एंटर कर जाता है तो इट लीड्स टू इन्फेक्शन। उस इन्फेक्शन के अगेंस्ट इन्फ्लेमेशन प्रोड्यूस होता है, ठीक है। और उसमें Basophils ये मेक श्योर करते हैं कि माइक्रोब्स का डिस्ट्रक्शन किया जाए। इंटरल्यूकिन्स, पिछले वीडियो में भी हमने बात की थी कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ आईएल, इनको आईएल कहते हैं इंटरल्यूकिन्स। अलग अलग टाइप के इंटरल्यूकिन्स होते हैं जिसमें से पर्टिकुलर डब्ल्यूबीसी कोई पर्टिकुलर इंटरल्यूकिन रिलीज करता है और Basophils रिलीज करते हैं इंटरल्यूकिन फोर यानी आई एल फोर, जिसका बेसिक काम है इन्फ्लेमेशन को बढ़ाना, इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स को एक्सेलरेट करना और इन्वेडिंग माइक्रोब्स को ख़त्म करना। तो दीज आर इंटरल्यूकिन्स, ये आपको याद रखना है। मैं जैसा मैंने अभी कहा हेपरिन एक एंटीकोएगुलेंट है, तो आपको मैकेनिज्म ऑफ एक्शन बताना है इसका। हिस्टामिन के बारे में आपको ध्यान रखना है, हिस्टामिन इज अ वेजोडायलेटर और similarly similarly serotonin is a vasoconstrictor. अभी दोनों क्या होते हैं ये मैं एक बार समझा देता हूँ आपको। देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पहले आप समझ लो। सीरोटोनिन का केमिकल नेम होता है फाइव हाइड्रोक्सी ट्रिप्टामिन। ये ध्यान रखें, आपको ऑप्शन में हो सकता है कई बार सीरोटोनिन की जगह फाइव एच टी दिखा हुआ लिखा हुआ मिले, तो five H T is five hydroxy tryptamine जो सीरोटोनिन का प्रॉपर केमिकल नेम है। अब हम बात करते हैं वेजोडायलेटर और वेजोकॉन्स्ट्रिक्टर की। तो देखो क्या है, इसको आप ऐसे समझो कि जैसे ये कोई एक ब्लड वेसल है, ये एक ब्लड वेसल है। अगर ब्लड वेसल का डायमीटर इंक्रीज होता है यानी कि ये डायलेट होती है, तो इसको कहा जाता है vasodilation. This is called as vasodilation. Term देखो आप, टर्म कहाँ से आया, वेजो। वेजो का मतलब क्या हो जाएगा, वेजो मतलब ब्लड वेसल और डायलेशन मतलब डायलेट करना, उसको चौड़ा करना। तो वेजोडायलेशन ब्लड वेसल्स का डायमीटर इंक्रीज करना, उनको चौड़ा करना। और इसी का ऑपोजिट होता है वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन, यानी अगर आप ब्लड वेसल का डायमीटर कम कर दो, ये कुछ ऐसा, तो इसको हमने क्या नाम दिया, वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन। वेजो मतलब ब्लड वेसल्स और कॉन्स्ट्रिक्शन मतलब नैरो कर देना, उसको थोड़ा है ना, उसको संकरा कर देना, उसको कॉन्स्ट्रिक्शन या नैरो करना कहते हैं। तो दिस इज वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन। तो सीरोटोनिन जो है यानी फाइव हाइड्रोक्सी ट्रिप्टामिन, ये वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन करता है और हिस्टामिन वेजो डायलेटर करता है। एक एग्जांपल लेता हूँ मैं, इन्फ्लेमेशन का पूरा वीडियो अलग से है, वहाँ पे आपको देखना सब समझ में आएगा। वहाँ पे हमने बहुत डिटेल में बात की है, वहाँ पे सीरोटोनिन के फंक्शंस क्या है, हिस्टामिन के फंक्शन क्या है। इसको एक एग्जाम्पल के तौर में मैं आपको समझाता हूँ। जैसे समझो आपके किसी पार्ट में चोट लग गई, जैसे ये आपका हैंड है और है ना, ये आपका हैंड वाला पोर्शन, है ना, यहाँ पे आपको चोट लग गया है ना, ये पर्टिकुलर पार्ट यहाँ पे इंजरी हुई, तो क्या होता है कि सेरोटोनिन यहाँ पे रिलीज होता है और ये आसपास की जो ब्लड वेसल्स है उनमें वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन कर देता है, है ना, जो और ये वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन इमीडिएट होता है। और इस वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन की वजह से क्या होगा कि जो अमाउंट ऑफ ब्लड यहाँ पहुँच रहा था वो रिड्यूस हो जाएगा, क्योंकि ब्लड वेसल्स का डायमीटर छोटा हो गया ना, ऐसा संकरी हो गई, तो जितना ब्लड पहले पहुँच रहा था उससे कम ब्लड पहुँचेगा, ताकि ब्लड लॉस को प्रिवेंट किया जा सके। तो वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन करने से सेरोटोनिन क्या मेक श्योर करता है कि ब्लड लॉस कम हो, ठीक है। और कुछ टाइम बाद जब यहाँ पर अच्छा खासा क्लॉटिंग और हो जाएगा तो ये जो टेम्परेरी वेजो कॉन्स्ट्रिक्शन हुआ था, अब इसके बाद में होगा वेजोडाइलेशन। अब वेजोडाइलेशन क्यों होगा? अब वेजोडाइलेशन यहाँ पर इसलिए होगा ताकि यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा अमाउंट में डब्ल्यू बी सीज और दूसरे हीलिंग फैक्टर्स पहुँच सके। भाई चोट लगी है, वहाँ इंजरी हुई है, तो हो सकता है कि पैथोजन्स या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी एंटर हुए हो, तो डब्ल्यू बी सीज वहाँ जाकर ये मेक श्योर करते हैं कि वो किसी तरह का ज़्यादा डैमेज नहीं करे, प्लस डब्ल्यू बी सीज ही आगे प्रमोट करते हैं हीलिंग को, तो ये इसलिए होता है वेजो डायलेशन। तो ये पूरा एक मैकेनिज्म है कि इंजरी के बाद क्या क्या होता है, इन्फ्लेमेशन क्या होता है, क्लॉटिंग कैसे होता है, तो वो सारा मैकेनिज्म जो है वो ऑलरेडी अपलोडेड है, आप वहाँ पे देखें, आपको बहुत मज़ा आएगा। बहुत अच्छे वीडियोस बनाए मैंने उस पर, ठीक है, तो आपको सीखने में काफ़ी अच्छा लगेगा। चलिए अब एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है मेरे पास कि हिस्टामिन एक वेजोडायलेटर है। आपको मुझे ये बताना है कि आपकी बॉडी में हिस्टामिन का फिजियोलॉजिकल एंटागोनिस्ट कौन है। मतलब बता दूं मैं पहले इसका आपको, एंटागोनिस्ट का मतलब वो होता है जो उसका ऑपोजिट काम करे। देखो दो टर्म्स पढ़ते हैं हम लोग, एक होता है अगोनिस्ट और एक होता है एंटागोनिस्ट। अगोनिस्ट और एंटागोनिस्ट मतलब बता देता हूँ मैं। अगोनिस्ट का मतलब होता है कि जब दो सब्सटेंसेस एक जैसे काम करें तो उसको हम कहते हैं अगोनिस्ट। जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, थायराइड हार्मोन की बात करता हूँ, ठीक है। थायराइड हार्मोन और ग्रोथ हार्मोन ये दोनों ही रेस्पॉन्सिबल है ग्रोथ के लिए। थायराइड हार्मोन और ग्रोथ हार्मोन ये दोनों ही मिलकर काम करते हैं, है ना। तो आप इनको अगोनिस्ट बोल सकते हो कि एक जैसा काम कर रहे हैं ये। और एंटागोनिस्ट का मतलब होता है जो दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट एक्शन करे, जैसे कि इंसुलिन और ग्लूकागोन, ये भी दोनों अगेन हार्मोन्स हैं, इंसुलिन और ग्लूकागोन। इंसुलिन क्या करता है? इंसुलिन आपके ब्लड में शुगर लेवल को यानी ब्लड शुगर लेवल को कम करता है, जबकि ग्लूकागोन ब्लड शुगर लेवल को बढ़ाता है। तो ये दोनों क्या हो गए? एंटागोनिस्ट। तो आपको मुझे सिमिलरली हिस्टामिन का एंटागोनिस्ट बताना है। फिजियोलॉजिकल मतलब जो आपकी बॉडी फिजियोलॉजी यानी आप खुद आपकी बॉडी रिलीज करती है। एक हिंट देता हूँ, ये एक हार्मोन है जो एड्रिनल ग्लैंड से रिलीज होता है। तो आपको मुझे ये बताना है कि एड्रिनल ग्लैंड से ऐसा कौन सा हार्मोन रिलीज होता है जो हिस्टामिन का फिजियोलॉजिकल एंटागोनिस्ट है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग।
अब बिकॉज हम यहाँ Basophils की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे हल्की सी हम ज़रूर बात करेंगे मास्ट सेल्स की। देखो Basophils के और मास्ट सेल के फंक्शन ऑलमोस्ट सेम है, ऑलमोस्ट सेम है। मास्ट सेल के बारे में मैं अगर आपको थोड़ा सा बताऊं तो मास्ट सेल बेसिकली आपके कनेक्टिव टिश्यूज़ में प्रेजेंट है। तो हमारे जितने भी कनेक्टिव टिश्यूज़ हैं उन कनेक्टिव टिश्यूज़ में कुछ सेल्स प्रेजेंट होते हैं जिनको कहा जाता है मास्ट सेल, ठीक है। और ये जो मास्ट सेल्स है इनका भी अगर आप स्ट्रक्चर देखोगे तो करीब करीब बेसोफिल जैसा ही है। इसके भी साइटोप्लाज्म में आपको ग्रेन्यूल्स देखने को मिलेंगे और इनके ग्रेन्यूल्स में भी वही सब प्रेजेंट है, सीरोटोनिन, हिस्टामिन, हेपेरिन, ये सब इनके मास्ट सेल के भी ग्रेन्यूल्स में प्रेजेंट है। तो मास्ट सेल का कनेक्टिव टिश्यू में वही काम है जो Basophils का ब्लड में है, इनके काम दोनों सेम रहते हैं। इसलिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा मास्ट सेल के बारे में भी डिस्कस करूँगा ताकि जब मैं ये फंक्शंस आपको समझाऊँ, अभी मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे ये फंक्शन कैरी आउट करते हैं, तो उस फंक्शन से आपको मास्ट सेल और बेसोफिल दोनों के फंक्शन एक साथ याद हो जाएंगे। एक बार मैं चलता हूँ मास्ट सेल ओरिजिनेट कहाँ से होते हैं। तो देखो आप, हमने हिमेटोपोइसिस की बात की तो हमने कहा कि हमारे बोन मैरो में कुछ प्लूरिपोटेंट स्टेम सेल्स होते हैं। ये स्टेम सेल्स दो तरह के स्टेम सेल्स डेवलप करते हैं, एक माइलोइड स्टेम सेल और lymphoid stem cell. Lymphoid stem cells से फर्दर जाकर डेवलप होंगे सारे के सारे लिम्फोसाइट्स। पांच तरह के डब्ल्यू बी सीज में केवल लिम्फोसाइट्स ही वो डब्ल्यू बी सीज हैं जो लिम्फोइड स्टेम सेल से डेवलप होंगे। बचा कौन? माइलोइड स्टेम सेल से, स्टेम सेल। अब इस माइलोइड स्टेम सेल से आप देखें आरबीसी, प्लेटलेट्स, चार तरह के डब्ल्यूबीसी यानी इओसिनोफिल, बेसोफिल, न्यूट्रोफिल और मोनोसाइट यानी लिम्फोसाइट को छोड़कर जो डब्ल्यूबीसीज हैं, और उसके अलावा मास्ट सेल भी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें आप। जो आपके कनेक्टिव टिश्यू में मास्ट सेल्स मिलते हैं इनका ओरिजिन भी माइलोइड स्टेम सेल से ही हो रहा है। यानी, यानी कि आप ये कह सकते हो कि सर बेसोफिल और मास्ट सेल जिनके फंक्शन करीब करीब सेम है, इनका ओरिजिन भी सेम है, ये दोनों ही बोन मैरो में प्रेजेंट माइलोइड स्टेम सेल से डेवलप होते हैं। तो आई होप आपको समझ में आ रहा होगा कि किस तरह से ये आपस में कनेक्टेड है, इनका ओरिजिन भी सेम रहता है। अब हम एक फंक्शन की बात करते हैं कि किस तरह से मास्ट सेल और Basophils जो है एलर्जिक रिएक्शन और इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। मैं बात करता हूँ यहाँ पर पहले एलर्जिक रिएक्शन की बात कर लेता हूँ मैं। देखो समझो कोई भी एलर्जन आपकी बॉडी में आया, एलर्जन, एलर्जन का मतलब क्या होता है, जो allergy कॉज करे, जैसे कि पोलन ग्रेन, जैसे कि पोलन ग्रेन। अब आप किसी गार्डन में घूम रहे हो और आप पोलन ग्रेन के लिए एलर्जिक हो और ये पोलन ग्रेन आपके, अ, नाक के थ्रू, यानी जब आप इनहेल करते हो तो उस इनहेलेशन के थ्रू आपकी बॉडी में एंटर कर गया। जैसे ही कोई एलर्जन आपकी बॉडी में एंटर करता है तो आपकी बॉडी में कुछ इम्यूनोग्लोबुलिन्स होते हैं जिनको कहा जाता है आईजीई। ये एलर्जन स्पेसिफिक आईजीई होता है, यानी हर एलर्जन के लिए एक स्पेसिफिक आईजीई रहेगा। रिमेंबर जो पांच टाइप के आपने इम्यूनोग्लोबुलिन्स पढ़े हैं, कौन कौन से? आईजीजी, G A, I G M, I G D और आई जी ई। इसमें से जो आई जी ई है ये रिस्पॉन्सिबल होता है एलर्जिक रिएक्शंस के लिए। ये आप चीज़ें, ये आप याद कर लें। तो ये सबसे पहले आई जी ई आएगा और इस एलर्जन के साथ में बाइंड हो गया। आप ये देखो, हमने पढ़ा ना इम्यूनोग्लोबुलिन्स वाई शेप्ड मॉलिक्यूल्स है, तो जितने भी वाई शेप्ड मॉलिक्यूल्स है ये सारे के सारे आई जी ई, और इन पे आकर बाइंड हो गया कौन, एलर्जन। अब ये जितनी भी एंटीबॉडीज़ है आई जी ई, ये जाकर अब बाइंड होगी बेजोफिल या फिर मास्ट सेल के साथ में। अगर कनेक्टिव टिश्यू होगा तो मास्ट सेल, और यही अगर रिएक्शन ब्लड में होगी तो, अ, बेजोफिल। ये आकर बेजोफिल के पे बाइंड हो गई। बेजोफिल पे कैसे बाइंड हुई, तो ये बेजोफिल की जो मेम्ब्रेन रहती है या मास्ट सेल की जो मेम्ब्रेन रहती है, इस पे आई जी ई के स्पेसिफिक रिसेप्टर्स होते हैं। ये देखो, आपको ये ब्लू कलर का दिख रहा है ना यहाँ पे, ये आई जी ई के रिसेप्टर्स है। यहाँ पर केवल आई जी ई ही बाइंड हो सकता है। तो जो आई जी ई एलर्जन के साथ अटैच्ड है वो आकर अब इस अपने रिसेप्टर्स के साथ बाइंड हो गया, और जैसे ही ये इम्यूनोग्लोबुलिन ई अपने रिसेप्टर जो बेजोफिल या मास्ट सेल की मेम्ब्रेन पे प्रेजेंट है उस पर बाइंड होता है, इमीडिएटली इनके साइटोप्लाज्म में जो ग्रेन्यूल्स है उन ग्रेन्यूल्स के जो में से जो सब्सटेंसेस है वो बाहर रिलीज होते हैं। और सबसे मेन क्या रिलीज होता है, हिस्टामिन। कौन रिलीज हुआ, हिस्टामिन, ठीक है। और यही हिस्टामिन रिस्पॉन्सिबल है for allergy and inflammation, for allergy and inflammation. इसलिए आप याद रखें, आपकी बॉडी में एलर्जी कौन कॉज करता है, तो एलर्जी कॉज करता है बेजोफिल्स और मास्ट सेल, और कौन करवाता है, आई जी ई। समझ में आया? तो ये मेन फंक्शन है मास्ट सेल और बेजोफिल्स का, एलर्जी और इन्फ्लेमेशन इंड्यूस करना है। मास्ट सेल भी बेजोफिल्स की तरह हिस्टामिन, सेरोटोनिन और हेपेरिन रिलीज करते हैं, जिनका वही फंक्शन रहेगा जो वहाँ पे हमने अभी थोड़ी देर पहले स्टडी किया था। तो ये थे फंक्शन मास्ट सेल और बेजोफिल्स के। लेकिन यहाँ पे मेरे लिए, आप लोगों के लिए मेरे पास एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, वो ये है कि जब एलर्जिक रिएक्शंस होती है तो आपकी बॉडी में इओसिनोफिल्स जो हैं वो बढ़ जाते हैं। ये समझना अच्छे से क्वेश्चन। आपकी बॉडी में जब एलर्जिक रिएक्शंस होती है तो इओसिनोफिल्स का नंबर बढ़ जाता है। अब आप देखो, हमने पूरा एलर्जी का डेवलपमेंट पढ़ा, हमने कहीं पे भी इओसिनोफिल्स की बात नहीं की। तो आपको मुझे कमेंट सेक्शन में आकर ये बताना है कि इओसिनोफिल्स का नंबर क्यों बढ़ता है जब एलर्जिक रिएक्शन होती है। इनफैक्ट, इनफैक्ट जब कोई पेशेंट होता है, एलर्जीज वाले पेशेंट जो रहते हैं, जब हम उनका ब्लड काउंट करवाते हैं और हमें, हमें आईजीई बढ़ावा मिलेगा, तो देखो आईजीई तो बढ़ावा क्यों है, हमारे सामने है उसका रीज़न, और इओसिनोफिल्स का नंबर बढ़ावा रहता है। उसी इओसिनोफिल के नम-, बढ़े हुए नंबर को देखकर हम ये आइडिया लगा लेते हैं कि पेशेंट को कोई ना कोई एलर्जी हुआ, डेवलप हुआ है। तो इओसिनोफिल्स ही वो क्राइटेरिया है जिससे हमें ये पता चलता है। तो आपको मुझे ये बताना है कि ऐसा क्यों होता है। इसका आंसर अगर आपको जानना हो तो आप जो eosinophils वाला वीडियो है वो ज़रूर देखो, वो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, ठीक है। फिर भी अगर आपको किसी तरह का डाउट हो तो आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो, इंस्टाग्राम हैंडल पे मैसेज कर सकते हो या मुझे मेल कर सकते हो इस मेल आईडी पे। तो बस that's it, thanks a lot for watching us.